बच्चो स्वागत है आप सभी का अपने चैनल प्लैट्फोर्म ऑफ जोग्रफी में बच्चो कल की ग्लास में हमने फसल चक्र फसल चैन पड़ा था ठीक है फसल चक्र क्या होता है और किस परकार हमें फसल चैन करना चाहिए जिससे की भूमी की उरवर्ता बनी रहे ठीक है तो फसल चैन के अंतरगर्थ हमने फसल चक्र को प्रभावित करने वाले कारक पढ़ेते ठीक है और हमने ये भी जाना कि फसल चक्र से भूमी की उरवर्ता कैसे बन दी है ठीक है फसल चक्र के बच्चो कुछ नियम भी हमने देखे थे हैं पर कि दलहनी फसलों के बाद खाद की क्लास में हम पढ़ेंगे अधिक पानी चाने वाली फसल के बाद कम पानी चाने वाली फसलों को बोना ठीक है मिर्दा में पानी एवं वायू का घनिष्ट संबंध होता है और किसी एक की मात्रा कम होने पर इसी अनुपात में दूसरे अव्यव की मात्रा बढ़ जाती है मिर्दा का जालिस्तर बहुत जादा नीचे चला जाता है तो जालिस्तर काफी नीचे चला जाता है पोदों की जड़ों का विकास परभावित होता है एवं अन्य पर्तिकूल परभाव पड़ते हैं अते फसल चक्र में कम सीचाई चाहने वाली फसल एवं अधिक सीचाई चाहने वाली फसल को एक करम में उगाना चाहिए जैसे गन्ना, जोग, धान, चना या फिर मटर आदी ठीक है बच्चो अधिक पोशक तत्व चाहने वाली फसल के बाद कम पोशक तत्व चाहने वाली फसलें उगाना चाहिए अधिक पोशक तत्व चाहने वाली फसलें लगातार एकी भूमी में उगाते रहने से भूमी की उर्वरा शक्ती का हरास शीग्र हो जाता है एवं खेती की लागत बढ़ती चली जाती है आता है अधिक पोशक्तत्व चाहने वाली फसलों के बाद कम पोशक्तत्व चाहने वाली फसलों को उगाना चाहिए जैसे आलू, लोबिया, गर्ना, कर्दू, भर के अधि फसल चक्र अधिक क्रिशन क्रियाएं या भूप परिशक्रण या फिर चाहने वाली फसल के बाद कम क्रिशन क्रियाएं चाहने वाली फसल उगाना इस परकाई के फसल चक्र से मिर्दा की संग्रचना इससे ठीक बनी रहती है एवं लागत में भी कमी आती है इसके अलावा निंदाई गुड़ाई में उपयोग किये जाने वाले सिंसाधनों का दूसरी फसलों में उपयोग कर अधिक उतपादन प्राब किया जा सकता है आलू, प्याज, गन्ना, मुंग, आदे दो से तीन वर्ष के फसल चक्र में खेत को एक बार खाली या परती छोड़ा जाए फसल चक्र में भूमी को परती छोड़ने से भूमी का उरवरता में हो रहे लगातार हरास से बचा जा सकता है मिन्स अगर हम तीन साल का फसल चक्र अपना रहे हैं अपनी खेत के लिए तो उसमें हमें खेत को एक बार खाली छोड़ना चाहिए ठीक है खाली छोड़ने को परती भी कहते है परती भूमी छोड़ने चाहिए मिन्स ऐसा नहीं है कि लगातार हम फसले लेते ही जा रहे हैं लेते ही जा रहे हैं इससे क्या होता है भूमी की जो उरवरा शक्ती होती है उसका हरास होने लगता है परती मिर्दा में नट्रोजन अधिक मात्रा में पाई जाती है अध्या अधिक पोशक तत्व चाहने वाली फसल से पूर्व खेत को एक बार खाली अवश्य छोड़ना चाहिए जैसे मक्का, गेहूं, मूंग, जुआर, चना, परती, गेहूं या तीन वर्षिय फसल चक्र दूर दूर पंक्ती में बोई जाने वाली फसल के बाद घनी बोई जाने वाली फसल उगानी चाहिए वर्षा के दिनों में सघन एवं भूमी को आच्छादित करने वाली फसल लगाने से मिर्दा अक्षरन कम होता है जबकि दूर दूर पंक्तियों में बोई गई फसल से मिट्टी का कटाओ अधिक होता है आते ऐसी फसलों का हेर फेर होना चाहिए जिससे मिर्दा कटाओ एवं उर्वर्दा हरास को रोका जा सके जैसे सोया बीन और गेहूं दो तीन वर्ष के फसल चक्र में हर बार खरीफ में हरी खाद वाली फसले ली जाए इस परकार के फसल चक्र से भूमी की उर्वरा शक्ति बनी रहती है जो की भूमी में वायूमंडली नाइटरोजन का इस्तरी करण करती है हरी खाद के दुआरा भूमी में 40-50 किलो गराम नाइटरोजन परती हेक्टियर इस्तिर होती है इसके लिए सनई, धेंचा, मू, उर्द, आदी फसलों का उप्योग किया जा सकता है फसल चकर में साग सबजी वाली फसल का समावेश होना चाहिए ऐसा आवशकता की इससे आवशकता की पूर्ती होती रहती है आते इसके लिए खरीफ, रभी या जायद की फसलों में से एक फसल सबजी होनी चाहिए जैसे के आलू, प्यार, भेंगन, टमाटर, आदी नेक्स्ट पॉइंट है इसका फसल चकर में तिलहनी फसल का समावेश होना चाहिए घर की आवशकताओं को ध्यान में रखते हुए ऐसा फसल चकर तियार करना चाहिए जिसमें एक फसल तेल वाली हो जैसे सर्सो मुणफली आदी एक ही परकार की बीमारियों से प्रभावित होने वाली फसलों को लगातार एक ही खेत में नहीं उगाना चाहिए जिससे फसलों को हानी नहीं उठानी पड़ती है अच्छे फसल चक्र अपनाने से फसलों को कई बिमारियों से बचाया जा सकता है जैसे कि चना एवं अरहर में उक्त रोग को सही रोग थाम किसी खेत में एक या दो वर्ष के अंत्राल में लगाने से की जा सकती है ठीक है? फसल चक्र ऐसा होना चाहिए कि वर्ष भर उपलब्द संसाधनों का समूचित उपयोग होता रहे फसल चक्र निर्धारण के समें यह ध्यान लखना चाहिए कि किसान के पास उपलब्द संसाधनों जैसे भूमी, श्रम, पूंजी, सिचाई, इत्यादी का वर्ष भर सदुपयोग होता रहे एवं किसान की आवशक्ताओं की पूर्ती फसल चक्र में समावेशित फसलों के दुआरा होती रहे ठीक है बच्चो तो ये बच्चो ये कुछ पॉइंट्स थे फसल चक्र को अपनाने के लिए ठीक है नेक्स्ट है फसल चक्र अक्षेतर की समस्या पर आधारित होना चाहिए ठीक है तो अक्षेत्री की भी काफी समस्याएं होती हैं ठीक है तो हम जो भी फसल चकर अपना रहे हैं वो हमारे अक्षेत्री की समस्याओं पर अधारित होना चाहिए ठीक है यदि भूमी डालू हो तो भूमी को आर्चादित यानि ढखने वाली फसलों से भूमी अक्षरन में कमी आती है इस परकार के फसलों को फसल चकर में शामिल करने से मिर्दा जल का वाशपी करन के दुआरा होने वाली हानी को रोका जा सकता है इस परकार की फसले उन अक्षेत्रों के लिए लाबकारी होती है जहां मिर्दा अप्रदन की समस्या होती है मिर्दा अप्रदन से उपजव मिर्दा वे पोशक तत्व ढालू भूमी में पानी के साथ बह जाते हैं इन परिस्तितियों में घास वाली और दलहनी फसलों को फसल चक्र में शामिल किया जाना चाहिए इन फसलों की जड़ों में मिर्दा कणों को बांधे रखने की ताकत होती है नेक्स्ट पॉइंट है कम पानी या बारानी अक्षेत्र के लिए फसल चक्र कम पानी वाले अक्षेत्रों में भी फसल चक्र अपना कर भूमी की उरवर्ता बनाई रखी जा सकती है जहां पानी की कमी हो वहां कम पानी चाहने वाली फसलों जैसे बाजरा जो मसूर चना इत्यादी फसलों को फसल चक्र में शामिल करना चाहिए इस परकार की फसलों से कम पानी में उत्पादन के साथ साथ भूमी की उरवर्ता भी बनी रहती है ठीक है तो ये कुछ फसल चक्र की फसले दे रखी है ठीक है एक मुंग की फसल होनी चाहिए एक गेहूं की होनी चाहिए ठीक है तो सिकिंड में उनालू मुंग जुवार गेहूं की भी फसल चक्र अपना सकते है सोया बीन और गेहूं का फसल चक्र अपना सकते है मक्का और चना फसल चक्र अपना सकते हैं ठीक है बच्चो तो बच्चो अभी फसल चक्र के हम कुछ लाब हम पढ़ लेते हैं फसल चक्र से क्या-क्या लाब होते हैं ठीक है फसल चक्र के लाब मिर्दा की उद्वर्दा में वरधी होती है और फसल उत्पादन आधिक होता है ठीक है आधिक उत्पादक्ता मिलती है और कीटो पर नियंतरन होता है ठीक है नेक्स्ट लाभ ऐसे मिर्दा संग्रचना का विकास होता है परिवार को रोजगार मिलता है ठीक है उत्पादों का उचित मुल्य मिलता है किसान को न्यून पर्तिस्प्रद्धा ठीक है इसमें कोई पर्तिस्प्रद्धा भी नहीं होती है तो बच्चो हमने फसल चक्र फसल चैन को अच्छी से जान लिया है ठीक है इससे क्या-क्या बैनिफिट्स होते हैं तो बच्चो आप सभी इसके नोट्स बना करके मुझे आप सेंड कीजिएगा ठीक है और अगर इसमें आपको कोई भी समस्या आती है कुछ भी पोछना होत है आप कॉमेंट करके पूछ सकते हैं ठीक है बच्चो तो मिलते हैं अभी हम नेक्स्ट क्लास में कि अ कि अ